नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। बात करेंगे फिफ्थ ऑफ अक्टूबर के एडिटोरियल सेशन की, और जो बच्चे नए जुड़े हैं उनको बता दूं कि ये Ashish Classes एंड्रॉइड ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से या डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से। यहाँ पर बहुत सारे पेड कोर्सेज हैं, हर कोर्स के साथ उसका डिस्क्रिप्शन अवेलेबल है, आप जरूर से उसे देखें, एक बार विजिट करें। यहाँ क्लोज टेस्ट इन पैराजम्बल का कोर्स उपलब्ध है, यहाँ प्रीवियस ईयर पेपर सेट्स उपलब्ध हैं SSC के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, वो सब देख सकते हैं आप। इसके बाद एक वोकेबलरी की ई बुक जनवरी से लेकर जून तक की बुक उपलब्ध है और जल्द ही जुलाई, अगस्त एंड सितंबर इन थ्री मंथ्स की बुक, नेक्स्ट बुक जो है जल्द ही उपलब्ध होने वाली है। आप the Hindu editorial analysis के बैच में एडमिशन ले सकते हैं। ये बैच हर वेंसडे को स्टार्ट होता है। अगर आप पिछले किसी बैच को मिस कर चुके हैं तो उसका भी आपका एक समाधान है। यहाँ पर पिछले जो ओल्ड एडिटोरियल्स हैं उनके बैचेस भी उपलब्ध हैं, एक बार इनको भी आप विजिट कर सकते हैं। कॉमन एरर से स्टार्ट करेंगे। पहला क्वेश्चन देखिए, being Sunday he was at home. ये कॉमन एरर्स एक ही पैटर्न पर आधारित हैं। आप यहां पाएंगे कि ये एक जो ग्रामेटिकल टर्म में अगर बात करें तो उसको बोलते हैं मिसमैच्ड पार्टिसिपल, उसी का हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। इसमें होता यह है कि दो क्लोज आपको मिलेंगे, जैसे मान लीजिए बीइंग संडे कर दिया, उसके बाद में एक ही वॉज एट होम है। इसी तरह सेकंड सेंटेंस में being a destitute and coming from humble family हो गया, फिर दूसरा क्लोज आई से लेकर होम तक है। ऐसा ही यहाँ पे बीइंग अ रेनी डे हो गया, फिर विजय से लेकर प्रॉब्लम तक है, ठीक है ना। तो दो क्लोज में से जो पहला क्लोज है वो प्रेजेंट पार्टिसिपल से स्टार्ट है, मींस देखो V zero plus I N G है, V zero plus I N G है, V zero plus I N G है। आपको ये देखना है कि दूसरे क्लोज का जो सब्जेक्ट है, जैसे पहले सेंटेंस में देखेंगे तो ये ही है, दूसरे सेंटेंस में आई है, तीसरे में विजय है। क्या ये पहले सेंटेंस का, पहले क्लोज का सब्जेक्ट बन सकता है कि नहीं? अगर वो पहले सब्जेक्ट का भी, पहले सेंटेंस का भी सब्जेक्ट है, पहले क्लोज का भी सब्जेक्ट है, तो इसका मतलब सेंटेंस परफेक्ट है। अगर ऐसा नहीं है तो फिर आपको जो भी रिक्वायर्ड सब्जेक्ट है वो ऐड करके सेंटेंस को रेक्टिफाई करना होता है। पहला सेंटेंस क्या बोल रहा है, being Sunday he was at home, कि संडे होने के कारण वह घर पर था। तो ये ही जो है इसका इस सेंटेंस से, इस क्लॉज से कोई कनेक्शन नहीं है, तो आप यहां पे करेंगे गलत और इसके स्थान पे आप लगाएंगे it being it being Sunday, ठीक है। दूसरा सेंटेंस पढ़ेंगे तो डेस्टिट्यूट का मतलब होता है गरीब, पॉपर कह सकते हो, ठीक है, पुअर कह सकते हो, गरीब, have not कह सकते हो, गरीब के लिए have not भी यूज किया जा सकता है। तो कह रहा है कि गरीब होने के कारण और एक सभ्य परिवार से संबंध रखने के कारण मैंने उसे ओल्ड पीपल होम में एडमिट कर दिया, ठीक है। तो इसका मतलब दो व्यक्ति हैं, यहां एडमिट करने वाला आई है और जिसको एडमिशन मिला है वो ही है, तो यहां पे ही बीइंग अ डेस्टिट्यूट आएगा, तो ये भी गलत है, एक नंबर पार्ट में गलती है।
और तीसरा सेंटेंस देखेंगे तो बारिश का दिन होने के कारण विजय ने डिसाइड किया कि वो घर पर ही रहेगा और, और प्रॉब्लम जो भी प्रॉब्लम उसको मतलब एक काम कर रहा था किसी प्रॉब्लम पे, उस पर आगे काम करेगा। तो यहाँ विजय जो है वो इसका सब्जेक्ट नहीं बन सकता इस क्लोज का, इसलिए इससे पहले आपको बीइंग से पहले इट लगाना पड़ेगा। तो it being a rainy day, ठीक है ना। एक ही पैटर्न पर आधारित क्वेश्चंस थे और मिसमैच्ड पार्टिसिपल मैंने कहा कि ग्रामेटिकल टर्म्स में आप इस प्रकार से इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये मिसमैच्ड पार्टिसिपल के क्वेश्चंस हैं। करेंगे स्टार्ट अनटिल vaccine पहला एडिटोरियल है और जनरली मैं पहला एडिटोरियल ही लेकर आता हूँ, ठीक है। सेकंड एडिटोरियल जो है वो आपको एप्लीकेशन पर उपलब्ध होता है और इन दोनों का पीडीएफ भी आपको एप्लीकेशन पर मिलता है। वो आप अगर आप जुड़ना चाहें कोर्स में तो वहाँ पे दोनों एडिटोरियल्स मिल जाते हैं आपको। चलिए बात करेंगे अनटिल vaccine के बारे में। एंड तक सेशन को देखना है, हमेशा की तरह हर चीज़ को नोट करते चलना है, रिवीजन करके ही आप अगले सेशन को देखें। सबसे बड़ा सजेशन है कि आप रिवीजन करके ही बैठें अगले सेशन के लिए, क्योंकि अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे, चीज़ों को नहीं देखेंगे तो फिर वही चीज़ें रिपीट होती हैं काफ़ी सारी, फिर आपको दोबारा उसके लिए सोचना पड़ेगा। अनटिल vaccine से मतलब है कि vaccine मिलने तक या vaccine जब डेवलप हो जाए उस उस तक, ठीक है, थोड़ी सावधानी रखने की जरूरत है। अभी vaccine नहीं आई है, इससे पहले थोड़ी सावधानी रखे जाने की जरूरत है। तो कोविड नाइन्टीन के विषय में ये आर्टिकल है। तो कह रहा है कि इंडियाज फिफ्थ राउंड, भारत का जो पांचवा राउंड है किसका, अनलॉक रेगुलेशंस का, रेगुलेशन नियम कानून कायदों को बोलते हैं। तो अक्टूबर में अनलॉक फाइव फेज की बात की गई है, इसमें एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को खोलने की बात की गई है, यहाँ सिनेमा हॉल को खोलने की बात की गई है, ठीक है। तो उसी की बात कर रहा है कि भारत का जो अनलॉक रेगुलेशंस की बात है ना, अनलॉक फेज पांचवे की बात है अक्टूबर के लिए, अलाउइंग ए फर्दर एक्सपेंशन। तो ये देखो दो चीजें साथ में चल रही है। एक तो यहाँ पे कहा कि भाई एक तो ये जो अनलॉक की बात है और फिर दूसरी बात है कि ऐसा करते हुए है, तो दो साइमल्टेनियस एक्शन को डिनोट करने का एक तरीका होता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल लगाते हैं। तो यहाँ पे ये प्रेजेंट पार्टिसिपल हुआ, आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया गया। तो भारत का जो पांचवा राउंड है अनलॉक रेगुलेशंस को लेकर अक्टूबर के लिए, तो उसमें अलाउ करते हुए क्या फर्दर, फर्दर का मतलब आगे होता है, एक फार्दर होता है उसका मतलब दूर होता है, F A R T H E R जो होता है इसका मतलब दूर होता है, ठीक है ना। तो कह रहा है कि आगे एक्सपेंशन का मतलब विस्तार, एक्सपेंशन एक्सपेंड से बनता है, विस्तार नाउन है। और पब्लिक एक्टिविटी जो भी लोक क्रियाएं हैं, पब्लिक एक्टिविटी है, मेनली विशेष करके in education, entertainment and business conferences, इन इन क्षेत्रों के अंदर। कम्स एट ए टाइम, और ये कम्स है वो जुड़ा हुआ है इससे, तो जो भी आपको रेड कलर में अंडरलाइन पार्ट नजर आ रहा है वो सब सब्जेक्ट है। तो इस सब्जेक्ट की वर्ब कम्स यहाँ पे है। तो अगर आप सीधा पढ़ते हो इसको तो ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। मान लीजिए इसको ड्रॉप कर देता हूं यहां से यहां तक का पार्ट, और अब मैं बताऊं कि क्या कहना चाहता। तो भारत का जो पांचवा राउंड है कम्स एट ए टाइम, वो ऐसे टाइम पे आया है, ठीक है। हालांकि कम्स दे रखा है, प्रेजेंट सिंपल है, इसको अगर आप ऐसा पढ़ोगे आता है तो फिर आपको लगेगा कि हैबिचुअल एक्शन है, फ्रिक्वेंटली अकरिंग एक्शन है, जबकि ऐसा है नहीं, इसलिए आप इसको पढ़ेंगे पास्ट में, भले ही दे रखा हो प्रेजेंट में। तो भारत का जो पांचवा राउंड है वो ऐसे टाइम पर आया है when COVID nineteen transmission is steady, जब कोविड नाइनटीन का जो प्रसारण है, ट्रांसमिशन ट्रांसमिट से बनता है और ये वर्ब है, इज स्टेडी, ट्रांसमिशन को देखकर इज है, स्टेडी का मतलब कंटिन्यू है, कि जब कोविड नाइनटीन का प्रसारण जो है वो लगातार बढ़ रहा है इन मैनी सिटीज, बहुत सारे शहरों में। बात समझ में आई? छोटा सा सेंटेंस ही था कि भारत का जो पांचवा राउंड है वो किस समय आया है, उस समय आया है अनलॉक फेज पांचवा जो एक चरण है, अनलॉक, अ, फेज फाइव जो है वो उस समय आया है जब कोविड नाइनटीन का जो ट्रांसमिशन है वो लगातार हो रहा है बहुत सारे शहरों में। बीच में इसने जोड़ दिया कि ये पांचवा राउंड किसका है, अनलॉक रेगुलेशंस का है अक्टूबर के लिए, ठीक है। और क्या करते हुए किया है, तो एजुकेशन में, एंटरटेनमेंट में, बिजनेस कॉन्फ्रेंसेज में जो भी पब्लिक एक्टिविटी है उसका फैलाव करते हुए, उसको आगे और विस्तार देते हुए, इस प्रकार से ये कह रखा है। आगे देखेंगे नेशनली, राष्ट्रीय स्तर पर ये एडवर्ब है, L Y ending words are generally called adverbs, लेकिन आप याद ध्यान रखें कि एल वाई हटाने के बाद में जनरली ये मिलेगा आपको कि वो एक एडजेक्टिव हो, तो national is an adjective and nationally is an adverb. तो राष्ट्रीय स्तर पर दो यद्यपि the new infections being added every day, तो कह रहे यद्यपि जो नए संक्रमण के केसेस हैं बीइंग एडेड मतलब ऐड हो रहे हैं एवरी डे हर दिन, ठीक है ना। तो ये हर दिन नए इन्फेक्शंस के केसेस आ रहे हैं, ठीक है। एट अबाउट सिक्सटी थाउजेंड रिप्रेजेंट, मतलब कितना आ रहा है, लगभग साठ हजार के केसेस आ रहे हैं। तो यहां दो इसलिए लगाया इसने कि यद्यपि हर दिन केस तो आ ही रहे हैं, साठ हजार भी कोई कम नहीं है, फिर भी रिप्रेजेंट डिक्लाइन, फिर भी ये मतलब एक घटता हुआ स्तर कह सकते हो या कमी आई है केसेस में। आपने देखा था एट्टी थाउजेंड प्लस केसेस आ रहे थे, उनमें कमी आई है। डिक्लाइन के साथ में इन लगेगा, डिक्लाइन यहाँ पे एक नाउन है, कैसे पता लग रहा है, क्योंकि यहाँ ये आर्टिकल है और आर्टिकल के बाद में नाउन लगता है। तो डिक्लाइन इन रिसेंट डेज, हाल ही के दिनों में ये, ये गिरावट देखने को मिली है। किसके अनुसार है, as per John Hopkins corona virus resource centre data. अब ये देखो, ये तो एक रिसर्च सेंटर है, सॉरी रिसोर्स सेंटर है, इसके डेटा मिले हैं, उसके अकॉर्डिंग ये आंकड़े सामने आए हैं। बात समझ में आ रही है? कह रहे हैं कि राष्ट्रीय स्तर पर यद्यपि नए केसेस बढ़ तो रहे हैं, फिर भी मतलब राष्ट्रीय स्तर पर गिरावट आई है केसेस के अंदर, है ना। और ये सब किसके अनुसार है, जॉन्स हॉपकिंस जो कोरोना वायरस रिसोर्स सेंटर है उसके डेटा के अनुसार ये चीजें सामने आई हैं, ठीक है। आगे अगर बात करेंगे तो the stringent March April lockdown, stringent का मतलब सख्त होता है, स्ट्रिक्ट होता है। स्ट्रिंजेंट से मतलब है सख्त या स्ट्रिक्ट।
तो जो मार्च अप्रैल में काफी ज्यादा मतलब एक कठोर लॉकडाउन लगाया गया था, बहुत ही स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था। आपने देखे थे तस्वीरें, आपने न्यूज चैनल्स देखे थे घरों में बैठकर। उस समय आपने देखा था कि कोई व्यक्ति घर से बाहर आने पर डंडे से पिटाई भी हुई थी। तो वो एक जो स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन था, बिल्कुल सख्ती से पालन करवाया गया था। And the subsequent measure, subsequent का मतलब होता है आफ्टरवर्ड्स या फॉलोइंग, उसके बाद के, फॉलोइंग कह सकते हो, आफ्टरवर्ड कह सकते हो, एनशुइंग कह सकते हो। और उसके बाद के जो मेजर्स का मतलब स्टेप्स उठाए गए थे टू अनलॉक द इकोनॉमी, किसके लिए? इकोनॉमी को अनलॉक करने के लिए। भी मार्च और अप्रैल में तो लॉकडाउन लगा, उसके बाद धीरे धीरे जब ये लॉकडाउन हटाने के लिए जो उसके बाद के जो कदम थे, टू प्रिवेंट, किसके लिए? रोकने के लिए, प्रिवेंट रोकने के लिए क्या? इक्वली समान रूप से, डिबिलिटेटिंग का मतलब होता है कमजोर करते हुए, डिबिलिटेट से मतलब होता है कमजोर करना, वीकन, ठीक है। तो ये यहाँ पे एक्चुअल में क्राइसिस तो नाउन हो गया, और ये अब चूंकि वर्ब तो है लेकिन ये नाउन से पहले आके नाउन को मॉडिफाई करने का काम कर रहा, तो ये एडजेक्टिव बन गया। जब कोई वर्ब एडजेक्टिव बन जाती है तो उसे आप क्या कहते हैं? प्रेजेंट पार्टिसिपल कह सकते हैं, पास्ट पार्टिसिपल कह सकते हैं, मतलब पार्टिसिपल कहते हैं उसको। जब आईएनजी फॉर्म में हो तो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है, और थर्ड फॉर्म में अगर दे रखा हो तो पास्ट पार्टिसिपल कहा जाता है। तो क्या कहना चाहता है कि ये जो एक, एक स्ट्रिक्ट मार्च अप्रैल लॉकडाउन लगा और उसके बाद के जो स्टेप्स यहां पे लिए गए इकोनॉमी को अनलॉक करने के लिए, ठीक है, किसके लिए? समान रूप से कमजोर कर देने वाला जो लॉकडाउन, मतलब जो इक्वली, जो डिबिलिटेटिंग क्राइसिस था, लाइवलीहुड्स का मतलब आजीविकाएं, क्योंकि लॉकडाउन लग गया तो लोगों की आजीविका का खतरा हो गया, ठीक है, संक्रमण का खतरा तो था ही, लेकिन लॉकडाउन लग जाने से लोग फिर जीवन यापन कैसे करें, जो प्रतिदिन कमाने वाले व्यक्ति थे वो तो फिर उनका कामकाज तो ठप हो गया। तो इस प्रकार से वो कमजोर कर देने वाला क्राइसिस जो था उसको रोकने के लिए अनलॉक फेज जो लगाया, इन दोनों चीजों ने, पहले तो लॉकडाउन लगाया, उसके बाद में अनलॉक फेज आया, इन दोनों चीजों ने हैव इसीलिए आ रहा है कि प्लूरल सब्जेक्ट बन गया। इन्होंने इंडिया को बना दिया an uncommon case study, Bharat को इन्होंने एक असामान्य केस स्टडी बना दिया, ठीक है ना। एक असामान्य सी बात कि लॉकडाउन तो लगाया आपने संक्रमण से बचने, लेकिन उससे बड़ा संकट ये था, या उसके जैसा ही संकट ये था कि लोग जिए तो फिर जिए कैसे, ठीक है। द डिसीजन, जो निर्णय है, to allow states to consider reopening, to allow अनुमति देने का स्टेट्स राज्यों को, टू कंसीडर कि वो सोच विचार करें रीओपनिंग फिर से खोलने पर, क्या चीज स्कूल्स एंड कोचिंग सेंटर्स को, कब से? अक्टूबर 15 के बाद से, किसके लिए? स्टूडेंट्स के लिए। कौन से स्टूडेंट्स? तो हु यहाँ पे इसके लिए आ रहा है वो स्टूडेंट जो कि चाहते हैं टू ऑप्शनली अटेंड, जो वैकल्पिक रूप से अटेंड करना चाहते हैं, will prove a difficult one. ये जो एक इनका डिसीजन है ये बहुत ही एक मुश्किल डिसीजन प्रतीत एक सिद्ध होगा। बात समझना, ये जो डिसीजन है इसको सीधा जोड़ सकते हैं विल प्रूव से, प्रूव का सिद्ध होना, विल मॉडल है तो वी जीरो बेस फॉर्म आ रही है, तो डिसीजन जो है वो बहुत ही मुश्किल डिसीजन, वन जो आ रहा है वो डिसीजन को रिपीट नहीं किया बस इसने, हालांकि है डिसीजन के स्थान पर ही, तो डिसीजन बड़ा ही मुश्किल यहां पे सिद्ध होगा। बट डिसीजन है किस चीज का, किसको दिया गया, कौन सा निर्णय है, तो ये बता रखा है बीच में।
डिसीजन है राज्यों को अलाउ करने का, किसके लिए कि वो सोच विचार करें, ठीक है, प्लान करें कि कैसे स्कूल्स को, कोचिंग सेंटर्स को खोलना है, कब, 15 अक्टूबर के बाद, किसके लिए, उन स्टूडेंट्स के लिए, कौन से स्टूडेंट जो चाहते हैं कि वैकल्पिक रूप से क्लासेस अटेंड कर सकें, ऑप्शनली है, मतलब वो एक ये कंपलसरी नहीं, वो चाहेंगे तो अटेंड करें वरना ना करें, इस प्रकार से। कंसिडरिंग, ये डिफिकल्ट कैसे होगा ये देखते हुए, कंसिडरिंग प्रेजेंट पार्टिसिपल हुआ, ये देखते हुए क्या कि न्यू रिसर्च एविडेंस, नए जो रिसर्च एविडेंस है, नए जो एक रिसर्च का मतलब समझते ही आप, खोजबीन जो भी हुई है, जो भी मतलब आपने प्रयोग किए हैं, जो भी रिसर्च एविडेंस का मतलब सबूत आए हैं, एविडेंस का बहुवचन नहीं बनता है, बताया था मैंने आपको, है ना। बेस्ड ऑन मतलब आधारित डेटा, आंकड़ों पर, आंकड़ा कौन से, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के आंकड़े। पॉइंटिंग टू, पॉइंट के साथ टू लगता है, इशारा करते हुए। हाई प्रेवलेंस, प्रेवलेंस का मतलब क्या होता है, व्यापकता, वाइड स्प्रेड कोई चीज होना, एग्जिस्ट करना, है ना, कि बहुत ज्यादा व्यापकता है किसकी, इन्फेक्शन की, किसमें, बच्चों में, वो बच्चे, अब ये हु इसके लिए है, वो बच्चे जो कि वर इसको देखकर हो गया, कॉन्टेक्ट्स ऑफ वायरस केसेज, जो कि कॉन्टेक्ट्स हैं वायरस केसेज के, in the same age group, समान एज ग्रुप में, समान एज ग्रुप के बच्चों में ज्यादा जल्दी फैलता है, ये कहना चाहता है। एक बार फिर समझना कि जो डिसीजन है स्टेट्स को अलाउ करने का कि वो सोच विचार करें कि वो रीओपन करना उनको स्कूल और कॉलेज 15 अक्टूबर के बाद में उन विद्यार्थियों के लिए जो वैकल्पिक रूप से क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं, ये डिसीजन बड़ा ही मुश्किल होगा। क्यों? इस चीज को देखते हुए कि नए जो रिसर्च एविडेंस आए हैं, जो भी खोजबीन हुई है, जो कुछ भी आंकड़े प्राप्त किए हैं, उनसे चीजें सामने क्या आई है कि तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश जैसे राज्य, राज्य जो हैं वहां से कुछ चीजें सामने आई और वो इशारा करती हैं कि सेम एज ग्रुप के बच्चों में ये वायरस जो है काफी तेजी से फैलता है, उनमें इस प्रकार के एविडेंस नजर आए हैं। इसको देखते हुए डिसीजन बड़ा ही मुश्किल प्रतीत होगा। लैंग्वेज बहुत आसान है, ज्यादा वर्ड्स भी आज कुछ है नहीं, इसलिए बहुत ही ईजी आर्टिकल है। शोइंग कम्युनिटी स्प्रेड, अब ये कह रहा है कम्युनिटी स्प्रेड समझते ही हो कि कोई समुदाय विशेष में या ग्रुप में, आ, संक्रमण का फैलना। तो ये जो एक स्लोइंग, स्लोइंग का मतलब कम होता हुआ, कम्युनिटी स्प्रेड कम होता हुआ कम्युनिटी स्प्रेड है, स्लोइंग यहाँ पे काम करेगा प्रेजेंट पार्टिसिपल का। तो कह रहा है कि भाई कम होता हुआ कम्युनिटी स्प्रेड है is bound to, bound to का मतलब ये सर्टेन है, श्योर है, निश्चित रूप से होगा ही, वो निश्चित रूप से बिकम मोर कॉम्प्लिकेटेड, अधिक जटिल हो जाएगा। भी अभी तो ठीक है कम्युनिटी स्प्रेड धीरे धीरे कम हो रहा है, अभी अपनी शुरुआत के स्लाइड में हमने बात की कि केसेस की संख्या भी कम आने लग गई है, काफी दिनों से ऐसा हो रहा है कि केसेस की संख्या कम आ रही है, 60,000 के करीब आ रही है ना, तो कम्युनिटी स्प्रेड कम हो रहा है, लेकिन ये निश्चित रूप से क्या होगा, जटिल हो जाएगी कहानी, थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। कारण क्या है, क्योंकि गवर्नमेंट्स ब्लेम केयरलेस एटीट्यूड्स, क्योंकि गवर्नमेंट दोष देती है, गवर्नमेंट्स को देखकर ब्लेम है, गवर्नमेंट्स प्लूरल है तो ब्लेम भी प्लूरल है, अगर यहाँ पे सिंगुलर होता तो क्या करते, ब्लेम्स कर देते। केयरलेस एटीट्यूड का मतलब है कि गवर्नमेंट दोष देती है, ब्लेम करती है उस रवैये को जो केयरलेस है, वो एटीट्यूड्स जो कि केयरलेस मतलब लापरवाहीपूर्ण है, किसके लिए, फॉर कंटिन्यूड ट्रांसमिशन, लगातार जो प्रसारण हो रहा है उसके लिए।
ठीक है, तो वो प्रसारण जो लगातार हो रहा है उसके लिए गवर्नमेंट कह रही है कि आपका केयरलेस रवैया है, आप लापरवाह हैं, इसलिए फैल रहा है। नोटेबली, विशेष करके कहां पे, नोटेबली मतलब मेनली कहां पे, केरला और तमिलनाडु में। बात समझ में आ गई यहां तक। आगे देखिए, वाइल इसेंशियल मूवमेंट, अब ये वाइल से कह रखा है, इसका मतलब आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दो क्लोज होंगे और दोनों एक दूसरे के बिल्कुल विपरीत साइड में जाने वाले क्लोज होंगे। तो वाइल इसेंशियल मूवमेंट, इसेंशियल का मतलब आवश्यक, महत्वपूर्ण है ना, इंपॉर्टेंट। मूवमेंट का मतलब हलचल, किसकी, फॉर इकोनॉमिक रीजंस, मतलब अगर आप मूवमेंट करते हो आर्थिक कारणों से, पैसा कमाने के लिए जाना तो पड़ेगा ही, तो ये एक इसेंशियल मूवमेंट कहा गया है क्योंकि ये तो अनिवार्य है, अगर नहीं जाओगे तो पैसा कैसे कमाओगे, तो लाइवलीहुड को खतरा पैदा हो जाएगा। तो जो इसेंशियल मूवमेंट है इकोनॉमिक कारणों से, जिसमें शामिल क्या है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज। भाई आप अगर कहीं, अ, कमाने जाते हो तो हो सकता है पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करना पड़े, बसेस में जाना पड़े, टैक्सी में जाना, टैक्सी पकड़नी पड़े, तो ये जो चीजें हैं इज अनअवॉइडेबल। तो ये जो एसेंशियल मूवमेंट है ये क्या है, इससे आप बच नहीं सकते, ये अनअवॉइडेबल है, ठीक है। अनअवॉइडेबल का मतलब क्या होता है, इनएविटेबल, क्या कह सकते हो, इनएविटेबल, मतलब ये अपरिहार्य है, आप इससे बच ही नहीं सकते। और A B L E ending words क्या होते हैं, एडजेक्टिव होते हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि यद्यपि ये बात तो ठीक है कि इकोनॉमिक कारणों से बाहर जाना पड़ सकता है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करना पड़ सकता है, इससे तो नहीं बच सकते, फिर भी मैंने फिर भी क्यों पढ़ा, क्योंकि मैंने कहा था कि वाइल से दो क्लोज जुड़ते हैं, दोनों एक दूसरे से विपरीत होते हैं, तो एक क्लोज तो बता दिया मैंने आपको। दूसरा क्लोज कह रहा है इनडिफरेंस। इनडिफरेंस का मतलब होता है उदासीनता। जैसे मैं आपसे ये पूछूं कि क्लास अच्छी है कि बुरी है, तो फिर आप कुछ जवाब ना दे तो वो आपकी इनडिफरेंस है, आप किधर भी नहीं है, ना तो पॉजिटिव साइड में ना नेगेटिव रेस्पॉन्स की तरफ है, तो वो इनडिफरेंस कहलाता है, आपको फर्क नहीं पड़ता क्या होता है क्या नहीं। तो ये कह रहा है indifference towards safe public behaviour. ये सेफ पब्लिक बिहेवियर किसको कहा है कि जैसे पब्लिक में अगर आप पब्लिक के प्लेसेस में हैं तो मास्क लगा कर रखें, फिजिकल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखें, ये है सेफ पब्लिक बिहेवियर। तो इसको लेकर जो उदासीनता है <clears throat> is extracting a heavy social cost. Extract का निकालना होता है, हैवी का भारी भरकम, सोशल कॉस्ट सामाजिक कीमत। तो कह रहा है कि ये जो एक उदासीनता है ना, हमें क्या फर्क पड़ेगा। इंडिया में आपने देखा होगा बहुत सारे आपके एरिया में भी, और हो सकता है आप भी खुद से सोचते होंगे क्या फर्क पड़ता, कुछ नहीं होगा, वायरस ही तो है, क्या बिगाड़ लेगा। तो ऐसा जो एक चीज है ना, ये बहुत बड़ी एक सामाजिक कीमत चुका रहा है, ये कहना चाहता है, ठीक है। आगे देखिए, even in the face of, in the face of का मतलब होता है व्हेन कन्फ्रंटेड विद। इसका यहां पे मतलब क्या है, when confronted with, when confronted with means इसके चलते, ऐसा होते हुए। तो even in the face of, even का मतलब भी, डेडली का मतलब घातक होता है, डेडली के लिए क्या कर सकते हो, फेटल कर सकते हो, और क्या कर सकते हो, लीथल कर सकते हो, ठीक है। तो कह रहा है कि घातक वैश्विक महामारी है, बहुत बड़ी मतलब वैश्विक महामारी है, घातक बीमारी है, जानलेवा है, उसके चलते भी, मतलब उस स्थिति में भी कि जानलेवा है, उस स्थिति में भी governments are taking a benign view. Benign का मतलब बड़ा ही जेंटल, लिबरल, सख्त नहीं होना। तो गवर्नमेंट जो है उसका दृष्टिकोण मतलब किसको लेकर, रिकैल्सिट्रेंट पीपल, रिकैल्सिट्रेंट अड़ियल व्यक्ति को बोलते हैं जो आपकी बात नहीं मानता है, है ना। चाहे टीचर कितना ही कहे पढ़ ले बेटा, लेकिन नहीं पढ़ेगा, है ना। कितना ही कहे बेटा क्लास में रेगुलर आएगा, नहीं आएगा, तो उसको बोलते हैं रिकैल्सिट्रेंट स्टूडेंट कह सकते हैं फिर उसको आप। तो कह रहा है कि उस स्थिति में भी कि जब बहुत ही घातक या जानलेवा वैश्विक महामारी है, उस कंडीशन में भी गवर्नमेंट जो है वो जो अड़ियल व्यक्ति हैं उनके प्रति उनका गवर्नमेंट का रवैया है ना, वो स्ट्रिक्ट नहीं है, वो बिल्कुल जेंटल वे में बिहेव कर रही है। और ये लोग कौन से हैं? ये वो लोग हैं जो do not wear mask, इसको वेयर पढ़ते हैं भी, है ना, जो कि मास्क नहीं पहनते हैं। Even on buses and trains, यहां तक कि बसेज और ट्रेन्स में भी नहीं पहनते हैं। आप पूछोगे सर ये तो ऑन लग रखा है, यहाँ तो इन लग जाना चाहिए। बस और ट्रेन के लिए जनरली हम ऑन का ही प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा इसको, है ना। तो बसेज एंड ट्रेन्स में भी ये लोग मास्क नहीं पहनते, जबकि बसेज ट्रेन में तो काफी भीड़ होती है, नजदीक नजदीक बैठते हो। स्पिट इन पब्लिक, दूसरी बात, ये सार्वजनिक स्थानों पर थूकते नजर आते हैं। स्पिट का मतलब थूकना। एंड और क्या करते हैं, क्राउड कमर्शियल लोकेशंस, जो कमर्शियल लोकेशंस हैं जैसे मॉल वगैरह है मान लीजिए, है ना, वहां पर काफी भीड़ नजर आती है इनकी, ये भीड़ कर लेते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं वहां पे कमर्शियल लोकेशंस पर। तो ये रिकैल्सिट्रेंट पीपल, इनको सुनना ही नहीं है किसी का, इनको मतलब ही नहीं है, कहते हैं अरे क्या वायरस बिगाड़ लेगा, हम देख लेंगे वायरस को, इस प्रकार के लोग हैं, ठीक है। During the monsoon and winter months, तो कह रहा है कि मानसून और सर्दियों के महीनों के दौरान, मानसून तो चला गया, अब आएगा विंटर, विंटर मंथ्स आएंगे, एंड द फेस्टिव सीजन, और अब चूंकि उत्सव वगैरह भी हैं, त्योहार भी हैं, दिवाली आने वाली है। पोलाइट परसुएसिव एनफोर्समेंट भी ठीक है, विनम्रतापूर्वक, परसुएसिव मतलब मनाने वाला, परसुएड करने वाला, एनफोर्समेंट मतलब लागू करने का प्रोसेस, वुड बी एसेंशियल, वो जरूरी होगा, टू रिड्यूस इन्फेक्शन रेट्स, संक्रमण की दर को कम करने के लिए। तो देखो अब आगे दिवाली आने वाली है, सर्दी का मौसम है, ज्यादा ये वायरस सक्रिय हो जाएगा, समझ रहे हो, और अनलॉक फाइव आ गया है तो स्कूल कॉलेजेस भी खुल जाएंगे, इससे क्या है, संक्रमण का ज्यादा खतरा है। तो इस समय सरकार को क्या चाहिए कि बड़ा विनम्रता से थोड़ा सा बहला फुसला कर कैसे भी करके मना के उनको समझा के और उनको लागू करवाई जाए ये चीजें, कौन सी, उससे पब्लिक बिहेवियर जो है वो उनसे फॉलो करवाया जाए। इससे आगे देखिए, among the relaxation measures, among मतलब के बीच, रिलैक्सेशन का मतलब ये जो अनलॉक वाली बात, सहूलियत देने वाली बातें हैं, मेजर्स का मतलब steps, in the October unlock phase, तो अक्टूबर का जो अनलॉक फेज है, ठीक है, अक्टूबर का जो ये अनलॉक फेज फाइव है, उसमें जो रिलैक्सेशन मेजर्स दिए गए हैं, जो भी मतलब छूट दी गई है, उनके बीच इज परमिशन, समझना ये एक छूट है, परमिशन। किसकी परमिशन? सिनेमाज एंड मल्टीप्लेक्सेस, समझते ही हैं आप। To open at 50% capacity, कह दिया है कि 50% की क्षमता के साथ आप इनको ओपन कर सकते हो, मूवी दिखाओ कोई दिक्कत नहीं है। But the risk surrounding enclosed spaces, लेकिन लेखक कह रहा है कि जो रिस्क है, खतरा है, किसके इर्द गिर्द, एनक्लोज्ड स्पेसेस जो कि बंद स्थान है, चूंकि सिनेमा के अंदर तो बंद स्थान है, ठीक है, बंद स्थान में जो संक्रमण का खतरा है, and transmission from asymptomatic individuals. Asymptomatic individual का मतलब ऐसे लोग जिनमें कोई सिम्टम नजर नहीं आता, वो छींकते नजर नहीं आएंगे, वो खांसते नजर नहीं आएंगे, वो नॉर्मल नजर आएंगे, लेकिन फिर भी वो कैरी करते हैं, वायरस कैरियर होते हैं वो लोग, उसको बोलते हैं एसिम्टोमेटिक इंडिविजुअल्स। तो उनसे प्रसारण का जो खतरा है, ट्रांसमिशन है, इज रियल, वो क्या है, वास्तविक है। समझना फिर से, तो कह रहा है कि लेकिन जो रिस्क है, मतलब ठीक है आपने अनलॉक फेज के अंदर ये जो रिलैक्सेशन का दौर चल रहा है, अक्टूबर की बात आपने की है, उसमें एक सिनेमा और मल्टीप्लेक्सेस को ओपन करने के लिए आपने कहा है, 50% कैपेसिटी के साथ ओपन करने के लिए कहा है, लेकिन रिस्क जो है इन एनक्लोज्ड, इन बंद स्थानों के इर्द गिर्द है ना, इन बंद स्थानों के सराउंड किए हुए, और जो ट्रांसमिशन है एसिम्टोमेटिक इंडिविजुअल से, वो क्या है, वास्तविक है। व्यूड अगेंस्ट, व्यूड अगेंस्ट का मतलब है इस पृष्ठभूमि में देखें या इस बेसिस पर देखें। द एनहांस्ड रिस्क, एनहांस्ड का मतलब बढ़ी हुई, इंक्रीज्ड रिस्क का मतलब खतरा, ऑफ एनवायरमेंट्स, एनवायरमेंट्स वातावरण, वेयर जहां पर मास्क आर रिमूव्ड, जहां पर मास्क हटा दिए जाते हैं, आर रिमूव्ड पैसिव वॉइस हो गया, प्रेजेंट सिंपल का पैसिव है, is M R plus third form से बनता है। तो जहां मास्क को हटा दिया जाता है किसके लिए, ईटिंग एंड ड्रिंकिंग, जब खाना खा रहे हो, पानी पी रहे हो, चाय पी रहे हो, इसके लिए फॉर प्रेपोजिशन तो आईएनजी लग गया, एंड के दोनों और चीजें सेम आ रही हैं, आईएनजी आईएनजी। तो कह रहा है कि अगर आप इस पृष्ठभूमि में देखें कि ऐसी जगह पर, ऐसे एनवायरनमेंट्स में खतरा बहुत बढ़ा हुआ है जहां पर मास्क को हटाया जाता है ईटिंग और ड्रिंकिंग के लिए, जैसे कि सिनेमाज एंड रेस्टोरेंट्स में सही करते हैं, सिनेमा में तो पॉपकॉर्न चाहिए वरना मूवी अच्छी नहीं लगती है ना, कोल्ड ड्रिंक साथ में चाहिए वरना मूवी अच्छी नहीं लगती, तो वैसी जगह पे रेस्टोरेंट्स में तो खैर खाने के लिए जाते ही हैं आप, इसके लिए मास्क हटा दिए जाते हैं। तो दीज एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट ऑप्शंस, तो लेखक कह रहा है कि ऐसी जगह पे इस पृष्ठभूमि में अगर आप देखो, इस, इस एक पर्सपेक्टिव से अगर आप देखो, तो जो ये मनोरंजन के जो विकल्प हैं, सिनेमा हो गया, रेस्टोरेंट हो गया, है ना, तो ये जो चीजें हैं may not have wide appeal, हो सकता है, मे का मतलब संभावना है, नॉट हैव वाइड अपील की ज्यादा मतलब ये आकर्षित नहीं करें, अपील का मतलब यहां पे अट्रैक्ट करने से है कि हो सकता है ज्यादा ये आकर्षित नहीं करें in the pre vaccine phase, किसमें, प्री vaccine फेज में, मतलब vaccine आने से पहले का जो दौर चल रहा है ना, उसमें हो सकता है कि लोग खुद से ही वहां पे ज्यादा जाना पसंद ना करें, ठीक है, कुछ समझदार भी तो होते ही हैं, ठीक है, कुछ को जान की परवाह भी तो होती ही है।
आगे देखो, while the economy shifts gears, अभी फिर से वाइल से आ गया तो क्या कहेंगे, दो क्लोज होंगे, दोनों एक दूसरे के बिल्कुल विपरीत होंगे। तो यद्यपि द इकोनॉमी शिफ्ट्स गियर, यद्यपि अर्थव्यवस्था ने यहाँ पे गियर शिफ्ट कर लिया है, अर्थव्यवस्था पहले बिल्कुल चल ही नहीं रही थी, सब कुछ लॉकडाउन में सब कुछ बंद था, अभी अर्थव्यवस्था भी थोड़ा थोड़ा बढ़ने लग गई आगे की ओर, तो ये शिफ्ट किया है gear in the activity phase का मतलब ये जो अनलॉक के फेज में है ना, एक्टिविटी का मतलब कामकाज होने लग गए हैं, है ना, गतिविधियां शुरू हो गई है। फिर भी the centre should be focusing on, focus में ऑन लगेगा तो सेंटर को यहाँ पे क्या करना चाहिए, ध्यान केंद्रित करना चाहिए किस चीज पर, तो प्रिपरेशन तो आईएनजी लग गया, इंप्रूव करने पर, क्या, the understanding of health impacts of COVID nineteen, कि कोविड नाइनटीन का स्वास्थ्य पे जो प्रभाव है उसको समझने के लिए यहाँ पे इंप्रूव करना पड़े, इंप्रूवमेंट जो भी है, इंप्रूविंग जो भी है, अंडरस्टैंडिंग मतलब समझ को इंप्रूव करे, इस चीज पर फोकस करना चाहिए। यद्यपि मतलब जहां, मतलब ये भी इसको यद्यपि ना पढ़ के ऐसे पढ़ लीजिए, जहां एक और इकोनॉमी जो है उसने एक्टिविटी फेज में, ठीक है, गियर शिफ्ट कर लिया है, इकोनॉमी धीरे धीरे आगे बढ़ रही है अब, ठीक है। सेंटर को यहाँ पे ध्यान केंद्रित किस पे करना चाहिए कि कोविड नाइनटीन का हेल्थ पे इंपैक्ट पड़ेगा, उसकी समझ विकसित करने पर, सुधारने पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। डिसअपॉइंटिंगली, निराशाजनक रूप से, एडवर्ब है, एल वाई एंडिंग है। While it has emphasised, emphasise एक वर्ब है, इस कारण से यहाँ पे आप देखेंगे प्रेपोजिशन नहीं नजर आ रहा आपको, लेकिन जब भी आप इंफेसिस का यूज करते हैं तो वहां पे आप ऑन देखेंगे। तो निराशाजनक रूप से while it has emphasized massive recovery rate, massive का मतलब बहुत ही भारी भरकम, ह्यूज, वास्ट, ठीक है। तो जहां इट हैज एम्फसाइज्ड मतलब इट गवर्नमेंट के लिए आ रहा है, तो गवर्नमेंट ने काफी जोर दिया है किस बात पर कि भाई रिकवरी रेट खूब रही है। इनसे पूछा कि संक्रमण बहुत तेज है, भाई रिकवरी रेट देखो सबसे ज्यादा है विश्व में, सबसे ज्यादा संक्रमण गए भाड़ में। आप तो ये देखो, फोकस करो पॉजिटिव चीज पर, कितना पॉजिटिव एटीट्यूड गवर्नमेंट का है कि देखो कितना बेहतरीन रिकवरी रेट हमारी है इन्फेक्शन से, ठीक है। तो ये लेखक कह रहे हैं यद्यपि इसने ये तो कह दिया कि रिकवरी रेट काफी ज्यादा है, लेकिन इट हैज फेल्ड, लेकिन सरकार जो है वो असफल रही है किस चीज में, standardise testing and reporting methods. Standardise का मतलब ये हो गया कि टेस्टिंग और रिपोर्टिंग में टेस्टिंग हर जगह पे अवेलेबल हो, सुगमता से अवेलेबल हो, दुर्लभ ना हो, है ना, आसानी से सबकी टेस्टिंग हो सके, ऐसी व्यवस्था करने में असफल रही है। एंड रिपोर्टिंग मेथड्स, रिपोर्ट मेथड मतलब हर राज्य हर जगह अपनी सही, सही आंकड़े बताएं कि इतने केसेस हमारे पास आए, ये जो रिपोर्टिंग मेथड्स हैं स्टेट्स में, है ना, उसमें असफल रही है। And publish fine grained data, fine grained का मतलब, डेटा का मतलब ऐसे आंकड़े जो पूरी डिटेल में हो, है ना, ऐसे आंकड़े जिसकी बारीक से बारीक डिटेल हो, उसको बोलेंगे फाइन ग्रेन्ड डेटा। और असफल रही है किसमें कि आ, सरकार ने वो डेटा यहां पब्लिश नहीं किया जो फाइन ग्रेन डेटा हो, बिल्कुल डिटेल में डेटा हो। ऑन टाइप्स ऑफ टेस्ट, किस पे, कि टाइप्स ऑफ टेस्ट पे, कि कौन से test carried out, carried out मतलब एग्जीक्यूट करना, कौन से टेस्ट करवाए गए इन ईच स्टेट, हर एक राज्य में, ये नहीं बताया गया। एनोनिमाइज्ड पेशेंट हिस्ट्रीज, फिर पेशेंट हिस्ट्रीज मतलब पेशेंट की हिस्ट्री की भाई ये पेशेंट है, इसका मतलब ये संक्रमित हुआ था, ठीक है, अब ठीक हो चुका, लेकिन हिस्ट्री तो बन गई ना कि वो संक्रमित हुआ था। एनोनिमाइज्ड का मतलब उसका नाम न बताना, उसका नाम पब्लिश ना करना, बिना नाम बताते हुए। पोस्ट रिकवरी स्टेटस, पोस्ट का मतलब बाद में होता है, रिकवर होने के बाद क्या स्टेटस रहा उसको भी ट्रैक करना कि बीमार हो गया, ठीक है, अब ठीक हो गया, लेकिन अब उसकी हालत कैसी है वो। फॉर कॉम्प्लिकेशंस एंड मॉर्टेलिटी, किसके लिए कि कहीं कोई ऐसा तो नहीं कॉम्प्लिकेशन उसके आ गया हो आगे चल के, या फिर मॉर्टेलिटी मृत्यु को बोलते हैं, या फिर उसकी मृत्यु हो गई हो, ऐसा तो नहीं है, इसको ट्रैक करना। इन सब चीजों में गवर्नमेंट जो है वो असफल रही है। आगे देखिए, रिपीटेड इंफेसिस ऑन, इंफेसिस यहां पे नाउन है, इसमें देखो ऑन लग रखा है, मैंने बताया था इंफेसाइज वर्ब है, does not take any preposition, but it if it has been used as a noun then we have to place on as preposition. तो रिपीटेड इंफेसिस का मतलब बार बार में जोड़ देना, किस बात पर, on a large number of recoveries, बहुत बड़ी संख्या में जो रिकवरीज हो रही है उस पर जोड़ देना। विच वर एक्सपेक्टेड एनीवे, ये रिकवरीज के लिए विचार है, वो रिकवरी जो कि किसी भी तरीके से एक्सपेक्टेड थी, पैसिव वॉइस है, ऐसा माना गया था रिकवरी तो होगी ही, ठीक है। तो कह रहा है बार बार में जोड़ देना कि बहुत बड़ी संख्या में रिकवरी हो रही है जो कि किसी न किसी तरीके से एक्सपेक्टेड थी, पता था कि रिकवरी होगी, but without the necessary caveat, caveat का मतलब चेतावनी होता है, लेकिन बगैर आवश्यक चेतावनियों के मे बी एनकरेजिंग, हो सकता है कि ये चीज बार बार में आप एक ही चीज कह रहे हो, रिकवरी हो जाएगी, कोई बात नहीं, हम लोग घरों में बात करते ही हैं, इनफैक्ट मेरी सराउंडिंग में, मेरे परिवार में भी माहौल ऐसा ही है, बात ऐसे ही करते हैं कि भाई रिकवरी तो खूब फास्ट है तो क्या फर्क पड़ेगा, हो भी जाएंगे संक्रमित तो कुछ नहीं होने वाला। ये जो बातचीत है ये क्या कर सकती है कि एनकरेज कर सकती है, प्रोत्साहित कर सकती है मिलियंस, लाखों लोगों को टू लोअर देयर गार्ड, कि वो अपना सुरक्षा जो है वो कम कर दें। लोअर द गार्ड का मतलब क्या हो गया, लोअर का मतलब कम करना, गार्ड का सुरक्षा, इसका मतलब मास्क पहनना बंद कर दें, भीड़ में रहना शुरू कर दें, ठीक है, सोशल डिस्टेंसिंग वाला जो एक है रूल वो फॉलो करना बंद कर दें, ऐसा हो सकता है। ऐसी बातें करोगे तो फिर वो प्रोत्साहित कर रहे हो आप कि कुछ नहीं होने वाला, आप तो निकल जाओ घर से, कोई दिक्कत नहीं है। एवरी एफर्ट, हर एक प्रयास to relieve the citizens fatigue, fatigue का मतलब थकान होता है, थकावट, एग्जॉशन, टायर्डनेस, वियरीनेस, हर एक प्रयास जो है एक नागरिक की थकान को दूर करने का ओवर कोविड नाइनटीन, कोविड नाइनटीन के दौर में कोविड नाइनटीन को लेकर शुड बी मेड, वो किया जाना चाहिए, पैसिव वॉइस है और शुड सजेशन बता रहे हैं, तो हर एक प्रयास करना चाहिए कि सर जो एक ऊब चुका है नागरिक बार बार में कोविड नाइनटीन, हम तो ऊब चुके हैं, कितनी बार पढ़ा, पढ़ा दिया मैंने कोविड नाइनटीन का आर्टिकल आपको, आपको भी लगता है कितना बोरिंग चल रहा है, वही वही चल रहा है, सब कुछ आप भी सीख गया, सिम्टोमेटिक वर्ड आपने सीख लिया, आपने आइसोलेशन वर्ड सीख लिया, आपने ये ट्रांसमिशन वर्ड सीख लिया, बहुत सारे वर्ड रिपीट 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 चल रहे हैं। तो ये जो प्रयास हैं सिटीजन की थकान को कम कर देने का, रिलीव कर देने का, वो किए जाने चाहिए। But the goal is to, लेकिन लक्ष्य क्या है, टू प्रिजर्व हेल्थ, कि हेल्थ को प्रिजर्व करें, हेल्थ को सुरक्षित रखें, संरक्षित करें until a medical breakthrough. Breakthrough मतलब सफलता, सक्सेस, कि जब तक कि कोई मेडिकल मतलब vaccine ही है मेडिकल ब्रेक थ्रू तो, तो क्या है, है ना। तो ये जो vaccine जो है वो नहीं बन जाती जब तक, तब तक थोड़ा सा यहाँ पे क्या करना, लक्ष्य ये है कि हेल्थ को प्रिजर्व किया जाए, हेल्थ को सुरक्षित रखा जाए, ठीक है। अब हम बात करेंगे आज के रिवीजन की। तो कैविएट का मतलब वार्निंग होता है, एक नंबर को जोड़ देंगे सी से। दूसरा जो है फटीग, फटीग का मतलब थकान होता है, तो इसके लिए एग्जोशन हो जाएगा, दो को जोड़ देंगे ए से। फिर है बिनाइन, बिनाइन का मतलब काइंड या जेंटल होता है, तो इसको जोड़ दीजिए ई से। फिर है प्रेवलेंस, प्रेवलेंस का मतलब यूबिक्विटी है, सर्वव्यापकता है, तो बी से जोड़ देंगे। और डिबिलिटेट का मतलब कमजोर कर देना होता है, तो ये हो गया डी, वीकन। इस, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। अब बात करेंगे ट्रांसलेशन की। एक निश्चित पैटर्न पर ट्रांसलेशन है, वह पागल हो गया तो ही वेंट मैड, है ना, बिकेम की जगह पे सीधा कर देंगे ही वेंट मैड, ठीक है, वह पागल हो गया। फिर वह दिवालिया हो गया, ही वेंट बैंकरप्ट, वेंट का प्रयोग किया है ना, एक ही स्ट्रक्चर लिया है मैंने, बैंकरप्ट दिवालिया होता है। वह गंजा हो गया, ही वेंट बॉल्ड, गंजा बाल उड़ जाना है ना, ही वेंट बॉल्ड। और preposition, she prohibited me from, जब भी कोई काम को करने से रोकने का सेंस देते हो वहां वहां पे फ्रॉम लगेगा। तो उसने मुझे स्मोकिंग करने से रोका। The government is not capable of, capable में ऑफ लगता है, सक्षम होना, तो गवर्नमेंट सक्षम नहीं है किस चीज में, बढ़ती हुई कीमतों को कंट्रोल करने में। And he was desirous of, desirous मतलब इच्छा होना, तो वह उसकी इच्छा थी कि वो डॉक्टर बने, तो डिजायरस में ऑफ लगेगा। प्रोहिबिट में फ्रॉम, कैपेबल में ऑफ, डिजायरस में ऑफ, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज का आर्टिकल। मुलाकात होगी कल शाम पांच बजे। जो लाइव देख रहे हैं फिलहाल वो जरूर से लाइक कर दें, शेयर जरूर कर दें। मुलाकात करेंगे कल शाम पांच बजे, तब तक नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।